नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं महाभाग्य और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की जयंती है और आज का दिन बहुत खास है। तुलसीदास जी वो सत्ता हैं, वो शख्सियत हैं जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की थी। तो आज बात करेंगे रामचरितमानस की ही और रामचरितमानस की चौपाइयां जो मंत्र की तरह काम करती हैं उनके विषय में आपको बताएंगे। साथ ही साथ तुलसीदास जी को श्रद्धा सुमन भी अर्पित करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि महाभाग्य में आज क्या खास है। महाभाग्य में आज बात करेंगे रामचरितमानस की महिमा क्या है इस बारे में। रामचरितमानस की चौपाइयां क्यों इंपॉर्टेंट हैं, क्यों महत्वपूर्ण हैं, ये जानेंगे। और किस पंक्ति का पाठ करने से कौन सी मनोकामना पूरी होती है इसको भी समझेंगे। तो बात करेंगे तुलसीदास जी की जयंती पर रामचरितमानस के अद्भुत मंत्रों की, लेकिन उसके पहले आज का मंत्र। आज का मंत्र दो अक्षर का मंत्र राम। राम की व्याख्या करते हैं रमनते योगिनः यस्मिन, जिसमें योगी जन भ्रमण करते हैं, जो नाम मुक्ति प्रदान करता है वो नाम है राम। राम नाम का जप करना बहुत ही प्रभावशाली होता है। दुनिया की किसी भी बाधा को दूर करने के लिए, किसी भी तरह की मनोकामना को पूर्ण करने के लिए दो अक्षरों का यह मंत्र अद्भुत ताकतवर है। और तुलसीदास जी महाराज का भी मंत्र यही था, राम। सांस जब अंदर जाए तो रा और जब बाहर निकले तो मां। राम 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 राम। सांस और प्रश्वास पर इस मंत्र को अगर सेट कर लिया जाए और राम राम का जप खाते पीते चलते फिरते उठते बैठते अगर किया जाए तो निश्चित रूप से व्यक्ति को जीवन में सारी उपलब्धियां मिल सकती हैं। रामचरितमानस की बात करें उसके पहले, जैसा कि आपको पहले भी बताया कि आज गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की जयंती है, तो सबसे पहले यही जानते हैं कि आखिर तुलसीदास जी हैं कौन। तुलसीदास जी भक्ति परंपरा के महान कवि हैं। भक्ति परंपरा के सबसे महान कवियों में से एक कवि तुलसीदास जी को माना जाता है। इनका जन्म श्रावण शुक्ल सप्तमी को राजापुर में हुआ था। श्रावण शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि आज है और आज के दिन ही तुलसीदास जी महाराज का जन्म हुआ था। तुलसीदास जी भगवान राम के अनन्य भक्त थे। भक्त तो खैर बहुत हुए हैं, लेकिन जो बात तुलसीदास जी की भक्ति की है कि उन्होंने राम के नाम को अमर बना दिया, उसका कोई जवाब नहीं है।
इन्होंने श्री राम की कथा रामचरितमानस के रूप में लिखी और रामचरितमानस एक ऐसी पुस्तक बनी जो जन जन की पुस्तक बनी, लोगों के घर तक, लोगों के दिल तक अगर किसी ने राम को पहुंचाया तो वो तुलसीदास जी महाराज हैं, जिन्होंने रामचरितमानस की रचना करके राम को कालजयी बना दिया, राम को अमर कर दिया। रामचरितमानस को हिंदू धर्म में अत्यंत पूज्य माना जाता है और आप देखिए कि जीवन की समस्याओं के निवारण के लिए लोग रामचरितमानस के सुंदरकांड का पाठ करते हैं या पूरी रामायण का पाठ करते हैं। वो करते इसीलिए हैं क्योंकि भगवान राम उस माध्यम से प्रकट होते हैं, भगवान राम की कृपा उस माध्यम से प्राप्त होती है। और इस लायक राम के व्यक्तित्व को जिसने सबसे ज्यादा प्रभावशाली तरीके से उकेरा, बताया, सामने लाया, वो हैं तुलसीदास जी महाराज। अब ये जानते हैं कि रामचरितमानस है क्या और इसके दोहे और चौपाइयां इतनी महत्वपूर्ण क्यों हैं। रामचरितमानस क्या है और इसके दोहे चौपाइयां इतनी इंपॉर्टेंट क्यों हैं? रामचरितमानस अवधी भाषा में लिखी हुई रामायण है। रामायण मूलतः महर्षि वाल्मीकि ने संस्कृत भाषा में लिखी है और रामचरितमानस जो है वो सरल भाषा में, अवधी भाषा में लिखी हुई रामायण है। इसकी एक एक पंक्ति मंत्र के समान प्रभावशाली है। रामचरितमानस की जो एक एक पंक्तियां हैं वो मंत्र के समान प्रभावशाली हैं और इसके अलग-अलग अध्याय भी अलग-अलग तरीके से पढ़े जाते हैं। जैसे सुंदरकांड का पाठ होता है, बालकांड का पाठ होता है, लंका कांड का पाठ होता है। अलग-अलग अध्याय अलग-अलग मनोकामनाओं के लिए भी अलग-अलग तरीके से पढ़े जाते हैं। विशेष मनोकामनाओं के लिए इसके अलग-अलग पंक्तियों का पाठ करना उत्तम माना जाता है। बजाय इसके कि आप लंबे और कठिन मंत्र पढ़ें, उसकी तुलना में रामचरितमानस की जो पंक्तियां हैं वो एक तो सरल हैं, उनको पढ़ना आसान है। अगर आप लंबे और कठिन मंत्रों की तुलना में रामचरितमानस की सरल पंक्तियों को पढ़ें, आसान पंक्तियों को मंत्र की तरह पढ़ें, तो आपको विशेष फायदा होगा। ये पढ़ने में सरल भी हैं और इनका प्रभाव भी अचूक है। एक तो पढ़ने में सरल हैं। कोसलपुर वासी नर नारी वृद्ध अरुबाल, प्राणहुते प्रिय लागते सब कहु राम कृपाल। भाषा समझ में आ रही है, चीजें बड़ी आसान हैं, पढ़ लीजिए। तो रामचरितमानस का जो पाठ है, इसकी पंक्तियों का जो मंत्रों की तरह पाठ है, वो एक तो सरल है, समझ में आता है कि क्या बात कही गई है, और उसका प्रभाव भी अचूक है, क्योंकि रामचरितमानस एक सर्वश्रेष्ठ रचना है। इस बात को ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव ने भी प्रमाणित किया था।
अब आप रामचरितमानस की किसी पंक्ति का पाठ करना चाहते हैं, मान लिया, तो किस तरह से पाठ करेंगे, क्या तरीका होगा? अपने घर के पूजा स्थान पर जहां पर आपको रामचरितमानस की पंक्तियां पढ़नी है, वहां पर राम दरबार की स्थापना कीजिए। भगवान राम, माता सीता, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न और हनुमान जी, इनको मिलाकर के राम दरबार बनता है। राम दरबार की स्थापना कीजिए। सामने घी का एक दीपक जलाइए या प्रसाद चढ़ाइए, और अगर प्रसाद नहीं है तो तुलसी के दो पत्ते भगवान राम को अर्पित कीजिए। इसके बाद तुलसी की माला से या चंदन की माला से दोहे का या चौपाई का कम से कम 108 बार जप करें, कम से कम 108 बार पाठ करें। जप करने के बाद अपनी मनोकामना की पूर्ति की प्रार्थना करें। और इसकी शुरुआत आप कभी भी कर सकते हैं, किसी भी मंगलवार से, किसी भी रविवार से या नवमी तिथि से आप रामचरितमानस की अलग-अलग पंक्तियों का पाठ मंत्रों की तरह शुरू कर सकते हैं। और रोज सवेरे एक माला यानी 108 बार अगर आप रामचरितमानस की पंक्तियां पढ़ रहे हैं तो ये बिल्कुल मंत्रों की तरह काम करेगी और आपकी बहुत सारी मनोकामनाओं को पूरा करेगी। अब ये जानते हैं कि अलग-अलग मनोकामनाओं के लिए किन पंक्तियों का पाठ करना फायदेमंद होगा, किन पंक्तियों का पाठ करने से लाभ होगा। रोजगार की प्राप्ति के लिए आप चाहते हैं कि आपको नौकरी मिल जाए, आपके भरण पोषण की व्यवस्था हो जाए, तो आप क्या पढ़ेंगे? देखिए स्क्रीन पर, विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत अस होई। विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत अस होई। इसको 108 बार रोज सुबह अगर पढ़ा जाए तो नौकरी मिलना आसान हो जाता है, रोजगार की मुश्किलें दूर हो जाती हैं। अगर आप नौकरी में बदलाव करना चाहते हैं तो बदलाव भी आसानी से होता है। यानी नौकरी, रोजगार और कारोबार से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं वो समस्याएं दूर हो जाती हैं। दूसरी पंक्ति, अगर किसी विपत्ति में फंस गए हैं, बड़ी बाधा में फंस गए हैं, क्या करेंगे? जपहि नाम जन आरत भारी, मिटई कुसंकट होई सुखारी। जपहि नाम जन आरत भारी, मिटई कुसंकट होई सुखारी। कितनी भी भारी से भारी विपत्ति आ गई हो, कितने भी बड़ा से बड़ा संकट आ गया हो, अगर इस पंक्ति का जप करना आप शुरू कर दें तो निश्चित रूप से आपके बड़े से बड़े संकट को यह पंक्ति टाल देगी, आपके बड़ी से बड़ी समस्या को यह पंक्ति दूर कर देगी।
अगर आप विद्या प्राप्ति के लिए उपाय करना चाहते हैं, चाहते हैं कि विद्या आपको आसानी से मिल जाए, विद्या की प्राप्ति हो, तो इसके लिए क्या पढ़ेंगे? अपने बच्चे के लिए भी पढ़ सकते हैं आप चाहें तो, अपनी संतान के लिए भी क्या पढ़ेंगे? गुरु गृह पढ़न गए रघुराई, अल्पकाल विद्या सब आई। गुरु गृह पढ़न गए रघुराई, अल्पकाल विद्या सब आई। आप चाहें तो जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, जिनकी पढ़ाई की उम्र है, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वो भी पढ़ सकते हैं, और नहीं तो माता-पिता भी अपने बच्चे के लिए नियमित रूप से प्रातःकाल 108 बार इस पंक्ति का जप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि विवाह जल्दी हो जाए, सुयोग्य वर मिले, अच्छा पति मिले, खासतौर से बालिकाओं के लिए जल्दी विवाह के लिए और सुयोग्य पति के लिए क्या पढ़ेंगी महिलाएं, बालिकाएं? सुनु सिय सत्य असीस हमारी, पूजहि मन कामना तुम्हारी। सुनु सिय सत्य असीस हमारी, पूजे ही मन कामना तुम्हारी। ये वो बालिकाएं पढ़ेंगी जिनको अच्छा वर चाहिए, अच्छा पति चाहिए, या जिनकी शादी होने में दिक्कत हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है, विलंब हो रहा है। ऐसी महिलाएं अगर ये मंत्र पढ़ें, अगर ये दोहा पढ़ें मंत्र की तरह से रोज सवेरे 108 बार, तो निश्चित रूप से उनकी शादी जल्दी होती है और उन्हें योग्य वर की प्राप्ति होती है। अगर रोग नाश की बात करें, किसी को रोग ने पकड़ लिया है, बड़े समय से रोग से परेशान है, बीमारी दूर नहीं हो पा रही है, तो ऐसी दशा में जो पंक्ति पढ़ेंगे वो देखिए स्क्रीन पर पंक्ति है, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू ही व्यापा। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू ही व्यापा। अगर ये पंक्ति नियमित रूप से पढ़ी जाए, आप किसी भी तरह के बीमारी से जूझ रहे हो, आप किसी भी तरह की समस्या से जूझ रहे हो, अगर ये पंक्ति आप नियमित रूप से प्रातः काल के समय पढ़ें तो चाहे आपकी बीमारी दैहिक हो, चाहे दैविक हो, चाहे भौतिक हो, इस पंक्ति को रोज सवेरे पढ़ने से आप हर तरह की बीमारी से, रोग से सुरक्षित रहेंगे। इस पंक्ति को रोज सवेरे 108 बार तुलसी या चंदन की माला से पढ़ना अच्छा होगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि जीवन के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, कोई रास्ता नहीं दिखता, ऐसी समस्या में पड़ जाते हैं। जब संकट एकदम सर पे सवार होता है, लगता है कि अब बच नहीं सकते, अब तो फंसेंगे ही। तो ऐसी दशा में एक पंक्ति आप पढ़िए, पंक्ति देखिए स्क्रीन पर, दीन दयाल विरदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। दीन दयाल विरदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। अगर ये पंक्ति नियमित रूप से सुबह के समय 108 बार पढ़ा जाए तो निसंदेह फायदा होता है, निसंदेह लाभ होता है।
और इस पंक्ति को रोज सवेरे 108 बार पढ़ने से आप बड़े से बड़े संकट को आसानी से टाल पाएंगे, बड़े से बड़े संकट को आसानी से हटा पाएंगे। इस पंक्ति को चंदन या तुलसी की माला से रोज सवेरे 108 बार पढ़ना बड़ा फायदेमंद होता है। अगर आप चाहते हैं कि ईश्वर की प्राप्ति हो, भगवान की कृपा आपको मिले, तो उसके लिए एक देखिए दोहा आप पढ़ेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट दोहा है, बड़ा सुंदर भी है। कामी ही नारी पियारी जिमी, लोभी प्रिय जिमी दाम, तेहि रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम। अद्भुत दोहा है। जिस तरह से कामी पुरुष को, काम वासना वाले पुरुष को स्त्रियों से प्रेम होता है, जिस तरह से लालची पुरुष को, लालची व्यक्ति को पैसे से, दाम से प्रेम होता है, हे प्रभु वैसा ही प्रेम मुझे तुमसे हो, हे मेरे रघुनाथ मैं तुम्हारे प्रेम में निरंतर वैसे ही लगा रहूं। भाव कितना ऊंचा है कि प्रेम तो हो, आसक्ति हो, लालच हो, लेकिन किसका हो? राम का हो। तो जब ये भाव आपके अंदर आ जाए, आप इस पंक्ति को नियमित रूप से पढ़िए रोज सुबह के समय 108 बार, आपको भगवान राम की अपूर्व कृपा, ईश्वर की अनन्य कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी अगर नियमित रूप से सुबह के समय इस पंक्ति को पढ़ा जाए तो। तो रामचरितमानस की जो पंक्तियां हैं वो बड़ी ताकतवर, बड़ी प्रभावशाली हैं और एक-एक पंक्ति एक-एक मंत्र के समान है। लंबे लंबे मंत्र अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हैं या उनका अर्थ समझने में आपको कष्ट है, तो रामचरितमानस की किसी एक पंक्ति को आप ले लें और उसको नियमित रूप से पढ़ें, आपको भगवान की विशिष्ट कृपा प्राप्त होगी। आप चाहें तो अलग-अलग कांड का भी अलग-अलग पाठ कर सकते हैं ईश्वर की कृपा के लिए, अपनी समस्याओं को दूर करने के लिए।